शामिल होना चाते हैं उनका सभी का तहे दिन से स्वागत करती हूँ उनको शुब कामनाई देती हूँ और कॉंग्रेस पार्टी में आप बहुत सन्मानित रूप से रहेंगे ये उनको आश्वासन देना चाते हूँ आपको सबको पता है कि हमारे डिएपी में जो गए थे वरिष्ट निता ताराजन जी डेप्टी में चीफ मिनिसर थे और हमारे प्रदेश के अध्यक्ष प्रदेश कॉंग्रेस के अध्यक्ष और बुद्पूरो मंत्री पीर जादा मौमत साहिच जी इनके साथ बहुत सारे ल यह तो दो मेने की चुट्टी के लिए गयते वापस आ गया है चुट्टी सैंक्षन कर दिया तो उसी को आगे लेते हुए मैं बोलूंगी कि उसके आगे का दोर है कि जो हमारे लोग हमसे बिखड़ गये थे थोड़ी तेर के लिए उनको हम फिर स्वागत करते हैं उनको हम सब मुलके मिलके आगे काम करेंगे मैं आपको बताना चाहते हूं कि रावूल कांदी जी के साथ जो जनसहलाब चल रहा है जो भारत जोड़ों यात्रा उनकी चल रही है जिसका आखरी पड़ाव हमारे जब्भू कश्रों में होने जा रहा है उनके से तीस तरिक तक और जो बीजेपिकाराजे करनाटक से उससे जादा हुआ आंध्र में तमिर्णाडु में महराष्ट में मंत्यप्रेश जो हिंदुय हार्ट लैंड बोलते उसमें भी बहुत सारे हुटसा से लोगों ने उनको स्वागत किया जो लोग रास्ते में थे सबको गले मिलाते हुए सबको सब के दूख जानते हुए दर समझते हुए राहुल गांदी जा आगे निकल निकल के अभी तक पंजाब के बाउडर तक आ गये हैं परसो याने 19 तरीक को वो यहाँ पे लखनपूर आएंगे और लखनपूर में उनका स्वागत करेंगे उनका स्वागत करते हुए हमारे ज खुद परसो बातुई तरीशी रगर में वो लखनपूर में आएंगे मेववा मुफ्ती जाएंगे फिर तरीगामी जाएंगे महमद चाह आएंगे और बाकि सभी लिडर्स यहाँ पे जो भी आना चाहता है जो कॉंग्रेस के मुल्यों के अपर विश्वास रखते हैं जो को बहुत बहुत यह अश्रेक हो कि मैं इंचार्ज हूं तो मुझे सब जगर से फोन आते हैं क्या जम्मू कष्व में आत्रा ठीक होगी वहां लोग आएंगे वहां ठीक से चले देंगे लेकिन मैं बताना चाहते हूं सब को मैं यहीं बताती हूं कि हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा अगर कोई अच्छी आत्रा रहेगी तो वह हमारी जम्मू कष्व में रहेगी इसमें मेरे मंद में कोई शंका नहीं है क्योंकि इसमें सभी की मैं पत्रकारों को भी धन्यवाद देना चाहते हूं कि उन्होंने सभी ने फोन करके बात करके बार-बार हमें पूझ क बहुत से कारे किया है